एक बहुत ही इंपॉर्टेंट अपडेट है आप सभी के लिए, जो लैपटॉप से रिलेटेड या tablet और स्मार्टफोन की जो योजना है यूपी स्टेट गवर्नमेंट की, उसी के रिगार्डिंग बहुत सारे कमेंट्स आए हमारे जो चैनल पे वीडियो उस पर भी, बाकी वीडियोज़ पे भी हमने देखा, बाकी मैसेजेस भी ऐसे बहुत से बच्चों के आए कि सर अभी हमारा एडमिशन ही नहीं हुआ है तो हमें कैसे मिलेगा लैपटॉप, या हमारा क्या होगा, या हमारे यहाँ अभी नहीं भरा गया है। तो हमने इसके पहले वीडियो में भी बताया था कि ये कोई लास्ट डेट नहीं है, क्योंकि ये चार दिन के अंदर पूरा डेटा सभी का जा पाना पॉसिबल नहीं है। बहुत सी यूनिवर्सिटी ऐसे हैं जहां अभी काउंसलिंग चल रही थी, बहुत से इंस्टीट्यूट्स ऐसे हैं जिसमें काउंसलिंग के बाद अभी एडमिशन प्रोसेस चल रहा है, बहुत सी सीटें खाली हैं, सारी सीटें फिल होंगी। तो उसी के रिगार्डिंग एक अपडेट है, ऑफिशियल अपडेट है, जहां पे आपको क्लियर हो जाएगा कि इसकी लास्ट डेट क्या है, क्या आगे अगर हम एडमिशन ले रहे हैं किसी कॉलेज में, किसी भी इंस्टीट्यूट में, किसी डिप्लोमा में, ITI में, पॉलिटेक्निक, कहीं भी आप एडमिशन ले रहे हैं तो आपको ये मिलेगा कि नहीं मिलेगा। तो उसी के रिगार्डिंग एक लेटर है। और दूसरा चीज़ देख लीजिएगा, आप लोग ऑनलाइन फॉर्म भरें या ऑफलाइन भरें, ऐसा कुछ भी नहीं है। जो कैंडिडेट का डेटा है वो कॉलेज से ही वेरीफाई होके जाएगा, वो पोर्टल से लिस्ट निकाल के उसको वेरीफाई करके भेज सकते हैं। वो जो आपने फॉर्म भर के फिल किया उसका एक डेटा बना के उस पर अपना स्टाम्प एंड उसको वेरीफाई किया, हमारे यहाँ इतने बच्चे हैं उसको भेज सकते हैं। तो मैक्सिमम केस में ये हो रहा है कि बच्चों का जो डेटा है वो पोर्टल से डाउनलोड किया जा रहा है। तो ये राज्य व्यावसायिक प्रशिक्षण परिषद का एक लेटर है, इसमें देखिए कि सभी बच्चों का क्या करना है, प्रोफाइल अपडेट कर देना है पोर्टल पे, और साथ ही क्या करना, नाम, ईमेल, मोबाइल नंबर, पता, ब्लॉक, तहसील, फोटो एवं संचालित व्यवसाय आदि क्या करना है, S C B T U P dot in से डाउनलोड करना है एक वर्षीय और दो वर्षीय पाठ्यक्रम का, और उनको भेज देना है। इसी लेटर में हम आपको दिखाएंगे, जो आप लास्ट डेट के लिए परेशान हैं, आपका फॉर्म नहीं भरा गया उसके लिए परेशान हैं, तो प्लीज़ आप अपने कॉन्टैक्ट करिए कॉलेज से, क्योंकि ये योजना सभी के लिए है कि जो कैंडिडेट पढ़ रहे हैं उन सभी को दिया जाना है। तो इसमें अगर आप एडमिशन ले रहे हो, फर्दर आगे भी एडमिशन ले रहे हो, तो आप इसके लिए पात्र हैं, आपको इसमें ये दिया जाएगा। अब आपको हम दिखाते हैं वही पॉइंट जिसका आपको इंतज़ार होगा कि लास्ट डेट अगर निकल गई या हमारा एडमिशन नहीं हुआ तो क्या होगा। देखिए यहाँ पे ये तो हो गया हमारे औद्योगिक प्रशिक्षण संस्थान। चूँकि राजकीय या निजी औद्योगिक प्रशिक्षण संस्थानों में प्रवेश की प्रक्रिया चल रही है, अतः अग्रेतर प्रवेशित प्रशिक्षार्थियों की व्यवस्था अलग से की जाएगी। तो सिंपल सी बात है कि यहाँ पे देखिए उन्नीस तक भेजना था, उन्नीस रात बारह बजे तक भेज देना था सेव करके सभी का, ठीक है। तृतीय चरण तक का जो प्रशिक्षार्थी थे यहाँ पे लास्ट डेट थी। इसके बाद फिर से डेट आई है कि आगे भी एडमिशन हो सकते हैं, तो उनका जो एडमिशन होगा वो भी तो आ, क्लेम कर सकते हैं, हमें भी चाहिए, हम भी पढ़ाई कर रहे हैं। तो उस केस में है कि उनका आगे क्या होगा, एक अलग से व्यवस्था की जाए, एक अलग से एक लिस्ट जाएगी, क्योंकि ये डिस्ट्रीब्यूट कैसे होना है, फेज़ वाइज होना है। आपकी जिलावार एक कमेटी बनेगी, वो पात्र छात्रों का चयन करेगी, उसके आधार पे बांटा जाएगा। तो आप जिस भी डिस्ट्रिक्ट में है वहाँ का डीएम जो होगा उनके पास पूरा डेटा आएगा, उस डिस्ट्रिक्ट के जितने इंस्टीट्यूट हैं, जितने कॉलेज हैं, जितने स्कूल हैं, सभी का उसके बेसिस पे वहाँ तैयार की जाएगी लिस्ट और फिर सभी को डिस्ट्रीब्यूट किया जाएगा। तो इसमें डुप्लीकेसी होने के भी चांस रहेंगे, इस वजह से इसमें डिले भी हो सकता है। आधार कार्ड या कोई एक चीज़ को बेस बनाया जा सकता है जिससे कि वो बेस बनने के बाद क्या होगा, डुप्लीकेसी के चांसेस कम रहेंगे। तो ये चीज़ है, आपका एक डाउट क्लियर हो गया होगा। अगर आप अभी भी एडमिशन ले रहे हैं या कुछ कर रहे हैं तो आपका आगे भी चांस है आपका वो जो डेटा है वो कॉलेज से, इंस्टीट्यूट से, स्कूल से आपके भेजा जाएगा और आपका भी इसमें चयन हो जाएगा। तो यही एक आपको इन्फॉर्मेशन देनी थी। ये एक पॉइंट था जो कि ऑफिशियल लेटर का पॉइंट है। ये ऑफिशियल लेटर आप देख सकते हैं जारी किया गया कई बिंदुओं के साथ, और सभी का जो लिस्ट है वो डायरेक्ट ही बन के जा रही है। किसी का भी ऑफलाइन फॉर्म या ऑनलाइन फॉर्म के चक्कर में आप मत पड़िए, किसी साइबर कैफ़े या किसी के भी बहकावे में मत आइए कि आपका ऑनलाइन अप्लाई कहीं से हो जाएगा। कोई भी लिंक ऐसी अवेलेबल नहीं है, आप खुद चेक कर सकते हैं। बहुत सारे न्यूज़पेपर में डेली आपको हेडिंग्स मिलेगी, आज लिस्ट बन गई, ये हो गया, वो हो गया। वो सिर्फ और सिर्फ क्लिक बेट है कि आपको क्लिक करिए, पढ़िए, आपको मिलेगा सिर्फ वही U P C M O dot in पर आपको जाके अप्लाई करना है, जबकि वहाँ पर कुछ भी नहीं है। तो ऐसा कुछ नहीं, आप अपने सिंपल कॉलेज, इंस्टीट्यूट, स्कूल जहाँ भी आप पढ़ रहे हैं वहाँ पे आप उनके कांटेक्ट में रहिए, वहीं से आपका लिस्ट वेरीफाई होके जाएगा। यहाँ पे देखिए क्लियरली है, वेरीफाई या नॉट वेरीफाई पे आप क्लिक करिए और उसको बता दीजिए ट्रेनी का नाम कटा तो नहीं, ट्रेनी रेगुलर आ रहा हो तो उसका आप डिटेल दे सकते हैं। जैसे दो दो हज़ार बीस बाईस वाले एडमिशन है टू इयर्स ट्रेड में, या आप थ्री इयर्स का कोर्स कर रहे हैं तो आपका नाम कटा तो नहीं, आप रेगुलर जा रहे हैं नहीं, वही वेरीफाई करके वहाँ से भेजा जाना है। और भी कोई आपके मन में डाउट है तो आप ज़रूर पूछिएगा हमसे कमेंट बॉक्स में, हम उसको भी क्लियर करने की कोशिश करेंगे आपकी। तो यही एक छोटी सी अपडेट आपको देनी थी लैपटॉप एंड tablet योजना से रिलेटेड, जिसमें कि आप लोग बहुत पैनिक हो रहे हैं, कोई भी कहीं से भी फॉर्म भरने के लिए तैयार है, कुछ भी पैसे देने के लिए तैयार है, तो ऐसे मत करिए, मिलेगा सभी को। जो भी योजना है ट्रांसपेरेंट तरीके से आगे भी चलती रहेगी ऐसे। Thank you very much.